खबर रिवा से है जहां पंचायती चुनाव नजदीग आने से एक बार फिर से ग्राम पंचायतों में हल चल तेज हो गई है चुनावी सरगर्मिया तो चल ही रही है जहां पर अभ्यारती मतताताओं को विभिन प्रकार से रिजहाने का प्रयास कर रहे हैं लेकिन रिवा जिला के गंगेव जनपत की सिधा ग्राम पंचायत में एक अलग ही मामला प्रकास में आया है देखा जाये तो सिधा ग्राम पंचायच जनपत पंचायच गगेव में जनप्रतिनितियों के द्वारा सुतंतरता से लेकर अब तक विकास के नाम पर सिर्फ व्यक्तिकत पोशन और निजी स्वार्थों की पूर्ती ही हो पाई है यहां अलग से मतदान केंद्र बनाये जाने की आखिर मांग क्यों उठ रही है देखा जाये तो सिधा ग्राम पंचायच से लगे ग्राम निवरिया में आज भी आने जाने के लिए कोई सरकारी मुरम युक्त रास्ता नहीं है हालात यह हैं कि निवरिया के लोग बरसात के दिनों में 3-4 महीने तक गाउं से बाहर निकलने के लिए और गाउं में प्रवेस करने के लिए 100 बार सोचते हैं राजनितिक रसूख के चलते कुछ सरपंज प्रत्यासी उन्हें पहले से निर्धारित सिधाहा ग्राम के पोलिंग स्टेशन क्रमान 97 को बदल कर निवरिया में करा दिया बताया गया कि उस रसूख वाले प्रत्यासी के वोट निवरिया में जादा थे इसलिए निवरिया के लोगों को इसे सुविधा देने के उद्देश से ये किया गया लेकिन जहां निवरिया के लोगों को सुविधा तो मिल गई तो वही सिदा और भवरिया के लोगों के लिए मुसीवते खड़ी हो गई इस मामले की शिकात मौखी तोर पर पटवारी तहसिलार थाना प्रभारी स्थानी सचिव और सभी को ग्रामीर कराते रहे लेकिन किसी की सुनवाई नहीं हुई मामला तब तूल पकड़ा जब वर्ष 2022 के जुलाई में होने वाले मतदान की तिथियां घोसित हो गई पता चला कि अब तो मतदान बारिस के समय पर होगा लेकिन निवरिया जाने के लिए जो रास्ता है वो पूरी तरह से कच्चा प्राइवेट निजी आराजी के खेत में होते हुए कीचड योगत और बड़े नालों से होकर जाता है जिसकी वज़ा से लोगों को दिक्कतों का स लोगों से पंचनामा हस्ताख्षर करवा कर पतिव हैदन दे ढौर बताये कि निवरिया की डूख के के लोगों के लिए न की निवरिया के लोगों से पोलिंग स्टेशन सिदाहा और भमरिया के लिए अलग किये जाने की जो मांग उठी है उसमें सिदाहा और भमरिया के कुलमतदाताओं में 85% से अधिक हरिजन और आदिवासी मतदाता हैं जबकि सिदाहा और भमरिया में कुलमतदाताओं की संक्या 409 है तो वहीं निवरिया गाउं के अधिकतर मधदाता सामाने वर्ग के हैं और उनकी संख्या 373 है इसी प्रकार यहां के लोगों का मानना है कि उन्हें अनायासी प्रशाशन कीचड़ और नाले में बर्शावत मि मरने के लिए बनाया जाए। सिदार भामरिया के जिन मतदाताओं ने पोलिंग स्टेशन निवरिया से बदल कर सिदार किये जाने की मांग की है। उनमें पूर्व सरपंच राजमणी सिंग के साथ कई ग्रामीड भी शामिल है। किचल क्यं होता है ? वहाँ पे कीचल है। नाला अाला या नाला है वहाँ नाला वर सिदार क tuvalने पुलिंग स्टेशन जाने काषाक रूंन तो कहां पोलिंग स्टेशन चाहते हैं। challenge काषा द्रेखी काषी करता है। मैंने सेधा पोलिंग के संबंद में एक शिकायद कराई थी SDO रिवनू मन्गम आये थे और शिकायद सुनने उनको सेधा आने चाहिए शिकायद का जो मकसद था वो यह था कि सेधा वालों को बॉर्ट डालने में निवरिया सुधा हो रही है नहीं हो रही है इस पर विशार करके उनको पोलिंग का निश्चित करना चाहिए था तो वो सेधान आके निवरिया चले गए और निवरिया से जो भी अंचनामा पंचनामा मनवाल यह भगवान जाने और वहीं से लोड़ गए यहां हमारे पटवारी हमारे बैठे थे गिरिस गौतम और बांकी पब्लिक खड़ी खड़ी रहे गई हम लोग सामके आठ वे तक इनतजार करते रहे कि साथ साहब अभी नहीं तो कुछ देर से आते हैं कहीं और कोई काम आ गया हो पर सब्सक्राइब नहीं नहीं कोई उनसे रिस्पांस मिला कि साहब मेरी पोलिंग बन रही है आपकी पोलिंग बन रही है बने जी क्या नाम है आपका कहां बोट डालने जाते हैं हम तो जाते हैं निवरिया तो इस साल बरसात में चुना हो रहा है नाला है की चड़ में कहां जाएंगे लंगरा दू है बरसात में कहत यह पोलिंग को लेकर के निवरिया में भी एक मामला उठा है नाला वगैरा है जहां पर दिक्कत होरी लोगों को क्या पूरा मामला है और आपका क्या कहना है अब इसमें ऐसा है कि वारिस का मौसन तो चल ही रहा है और यहां के बोटरों के लिए वहां जाने के लिए अगर साधन सुविधा की बात की जाए तो सिर्फ है हेलिकाप्टर या हवाई जहाद संभव है मांकी तो किसी प्रकार की वहां जाने की सुविधा नहीं है तो सरकार से आप माग करते हैं कि यहां पर हेली काप्टर की विवस्था कर दे। हाँ अगर यह है कि यह लोग इलेक्षन में सामिल हूं बोड डालें तो करें विवस्था अन्यथा आप कैसे जा सकते हैं लोग तो कुल में लाके आप यह चाहते हैं कि सेधा और भुमरिया के लिए पोलिंग स्टेशन से दहा में बनाया जाए और लोहरा के लिए निवरिया में बनाया ताकि उन लोगों को इधार आने में दिक्कत ना हो और आप लोगों को उधर दा जाने में दिक्कत ना हो ठीक